भारती राष्टी आंदोलन में आज कहानी है जालिया बाला बाग हत्याकांड की भारत में करांतिकारी गतिवीदियों को समाप्त करने के लिए उसका दवन करने के लिए रॉलर्ट कानून लाया गया उन्हीं सो नीसिस्वी में भारतियों नहीं से काला कानून कहा और इसका ब्यापक बिरोध सुरू हुआ इस करी में 6 अप्रेल को एक देश ब्यापी हर्ताल का आहवान किया गया इस हर्ताल के दोरान ही अमरिजसर में एक सांती पूर्ण जुलुस निकाला गया सांती पूर्ण जुलुस अचानक हिंसक हो जाती है और उसके हिंसक होने से उग्र होने से पांच अंग्रेज की जान जाती है इसके बाद अंग्रेज अधिकारी और अधिक सजग हो गए और अधिक सक्री हो गए गिरिफतारियां तेज कर दी गई उन दिनों पंजाब के गवर्णर थे माइकल ओ डायर उन्होंने अमरित सर्थ सहर की कमान जनरल डायर को शौप दी अब जनरल डायर अप्रैल 1919 को कमान संभालता है अमरित सहर की और उसने अनिक गिरफतारियां की ऐसी दोरान पंजाब के दो लोकपरिये नेता सतपाल और किचलू डॉक्टर सतपाल और सैफिदून किचलू की गिरफतारी हो जाती है अपने लोक्रिये नेता के गिरफतारी से वहां के लोगों में आक्रोष बढ़ गया ये आक्रोष पहले से ही पनप रहा था जो ही इनकी गिरफतारी हुई यह पढ़ जाता है 13 अप्रेल को एक सभा आयोजित की जाती है बैसाखी के दिन सभा आयोजित करने का निर्ने लिया ज पैद करार दिया गया था इसके बावजूद लगभग 20 हजार की भीर जालिया वाला बाग में इकठा हो जाती है साम सारे चार बदे सभा का संचालन सुरू होता है सभा की शुरूआत होती है अभी सभा सुरू ही हुई है कि जनरल डायर एक सेन टूकरी के साथ प्रवेश कर होकर उसने सभा को तीन मिनट में बाग को खाली करने का आदेश दिया अब 20 हजार बाली सभा तीन मिनट में कैसे बाग को खाली कर सकती है वीचार करने वाली बात है और ओभी जिस्र रास्ते से जंता बाहर निकल सकती है वहां पर खारा है ब्रिगेडियर जनरल डायर अपन मिनट की उफचेतावनी और फिर फाइरिंग सुरू तीन सो पच्चास राउंड गोलियां चलती है 303 की इन गोलियों से लगभग 2000 से ज़्यादा लोग घायल होते हैं और 1000 से अधिक लोगों की मौत होती है देखते ही देखते ही चितकार से करंदन से चिलाहट से और खून से धर्ती संजाती है चितकार से आकास गुंज उठता है सरकारी आंकरे केवल मृतकों की संख्या 389 बताती है और घायलों की संख्या 1000 बताई गई उन दिनों जनरल डायर के इस कारेवाही को लेकर देश में बरिपरतिकरिया सुरू होने लगी दिनबंदूशिये फेंडरूज ने इसे जान वर्ज कर की गई कुरूर हत्या कहा मांटेस्क्यू जो उन दिनों भारत के वाय सराय थे उन्होंने भी इसकी निंदा की लेकिन ये निंदा दबे दबे ही की गई परंतो माइकल ओडायर जो उसमें पुलिस पंजाब के गवर्णर थे उन्होंने कहा जनरल डायर को तुम्हारी कारवाही ठीक है गवर्णर इसे स्वीकार करता है इस घटना का भारत में व्यापक विरोध सुरू हुआ संकर नायर उन दिनों वाई सराय की कार्जकारणी परिशत के अध्यक्ष थे वाई सराय की कार्यकारणी परिशत सदस्य से संकर नायर ने इस्तिफा दे दिया तो इस प्रकार से संकर नायर इस्तिफा दे देते हैं वाई सराय की कार्यकारणी परिशत से इस घटना की जाच करने के लिए सरकार के दौरा हंटर कमीटी का गठन किया जाता है हंटर की अज़क्षता में आठ सदस्य कमीटी गठित की गई जिसमें पाँच सदस्य लॉड हंटर के अलावे चार अन्य सदस्य अंग्रेज थे और तीन सदस्य भारतिय थे हंटर कमीटी के कागठन एक अक्टूबर उनीस सो उनीस को होता है जो तीन सदस्य के भारती थे उसे ध्यान देना है में चिमन सी तलवार, शहवजादा सुल्तान, सुल्तान अहमद और जगतनारेन फिर से एक बार देखते हैं चिमन सी तलवार, सहवजादा सुल्तान अहमद और जगतनारेन तो आठ सदस्य जो हंटर कमीटी है इसमें तीन सदस्य भारती थे बाकी पाँच अंग्रेज थे इसकी रिपोर्ट भी 2020 में प्रस्तूत होता है, मार्च 2020 में प्रस्तूत होता है परंतु उसे पहले ही एक बिल सरकार ने पारित किया, इंडेमनीटी बिल जिसके तहट उसने बचाने की कोसिस की तमाम उन अधिकारियों को जो जालिया वाला बाग हत्या कार्ण के लिए उत्तर दाई थे उनको बचाने के लिए यानि यह हंटर कमीटी के रिपोर्ट से पहले ही इस घटना पर लिपापोती कर दी गए कॉंगरेस ने मदन मुहन मालविय के नितरतों में, मदन मुहन मालविय के नितरतों में, एक कॉंगरेस ने एक अलग से जाज कमीटी गठित की इस कमीटी ने मदनमोहन मालविय के नेतरत्तों में जो कमीटी गठी थी गई इस कमीटी ने इस सत्याकांड्स की भर्सना की निंदा की और साथ ही साथ जिन लोगों की इसमें सनलिप्तता थी उन पर कानूनी कारवाही करने की मांगी साथ ही जो हताहत हुए थे जिनकी गायल हुए थे जिनकी मौत हुई थी उनके परिज़नों को आर्थिक सहायता देने की बात कॉंग्रेस की कमीटी जो मदनमोहन मालविय जी के नेतरत्तों में गठित की गई थी जाच कमीटी उसने मांग की परन्तु कुछ विशेस इसका परि परोस शुरू हुआ और इसी की परिनती थी कि 1920 इसमी में गांधी जी ने अशहयोग अंधोलन की शुरुआत की यानि जो जालिया वाला बाग हत्या कार्ण के बाद जो इस्तिती बनी थी इस से हैं लेकिन इस घटना में एक बालक उश्य में लासों की धेर पर बच जाता है पुलिश समस्ती है कि साधो मर गया है परंतु बच जाता है और उसने इस घटना के जो मुख्य कहले कि जो घटना के लिए उत्तरदाई रेकती थे जनरल डायर उसका तो निधन हो जाता है परंतु माइकल ओ डायर की हत्या जाकर उनों लंदन में करते हैं वो थे उधम उधम सिंग ने जनरल डायर और माइकल ओ डायर को मारने की कसम खाई और अपनी कसम को पूरा करने के लिए वो लंदन तक गए लंदन में जाकरके उन्होंने माइकल ओ डायर की हत्या कर दी 1940 इसमी में वहाँ उनको फांसी दी गई विंस्टन पार्क में आज भी उनकी समाधी है और विंस्टन हॉल में ही एक विसेश कोट में उनको जो है सो फांसी की सजा सुनाई गई थी तो इस प्रकार से उधम सिंग का रिस्ता जालियावाला बाग हत्या कान से था हाला की सहीदों को सरधान जली देने के लिए सहीदों की सहाधत को नमन करने के लिए भगजत सिंग जिनकी उमर महज 11-12 साल थी वो भी अमरेसर के इस जालिया वाला बाग हत्याकार्ण में आये थे हम भी अपने इस वीडियो के माज़म से उस में सहीद हुए तमाम सहीदों को सरधांजली देते हैं शाथ ही एक जानकारी देते हैं घटना के लगभग सौ साल बाद बोरिश जॉनसन जो परतमान प्रेटिस परधान मंतरी हैं उन्होंने इसे स्वीकारा किया एक आमान भी एक क्रित्र था बहुत बहुत धन्यवादी